दोस्तों, बहुत सारे जीवन बीमा अभिकर्ताओं के मन में एक सवाल बना रहता है, खासतौर से सोशल मीडिया को ध्यान में रखते हुए कि सोशल मीडिया का उपयोग करके हम नए कस्टमर को कैसे आकर्षित कर सकते हैं। या इसको अगर सरल शब्दों में मैं कहूँ तो मैं कुछ ऐसे कह सकता हूँ कि आपके मन में भी यह प्रश्न होता है कि आप क्या सोशल मीडिया का उपयोग करके नए ग्राहक बना सकते हैं, नया बीमा कर सकते हैं। तो अगर आप इसका उत्तर हमसे जानना चाहते हैं तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि आप 100% अगर आप सही दिशा में काम करते हैं तो इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है कि आप अपने एजेंसी के लिए नए ग्राहक सोशल मीडिया का उपयोग करके प्राप्त कर सकते हैं। तो निश्चित रूप से अब आपके मन में बात यह आती होगी कि अगर हम सोशल मीडिया का उपयोग करके नए ग्राहक पा सकते हैं तो कैसे पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की यह वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर है, लेकिन एक चीज़ कहूँगा कि बिना वीडियो को स्किप किए हुए आप इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। चलिए हम अपने टॉपिक को शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि मैं अपनी टॉपिक पर आगे बढ़ूं, एक चीज़ और आपसे कह देना चाहता हूं। अभी तक सोशल मीडिया से संबंधित, मतलब एक जीवन बीमा एजेंट सोशल मीडिया पर कैसे काम करे, इससे संबंधित बहुत सारी जानकारी के लिए मैंने तीन से चार वीडियो अपने चैनल पर पोस्ट कर दी है। तो अपनी उन वीडियोस में मैंने जिन जानकारियों को शामिल कर लिया है, जिस पर मैंने बातचीत कर चुकी है, मैं उसको इस वीडियो में शामिल नहीं करूंगा। हाँ, एक चीज़ है कि उसमें जो दी गई जानकारी है बीमा व्यवसाय के लिए, अगर आप सोशल मीडिया पर काम कर रहे हैं तो उन जानकारियों का उपयोग करना आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। आज सिर्फ और सिर्फ इसी मुद्दे पर हम बात करेंगे कि आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर ऐसा क्या कार्य करें जिससे कि आपको नए कस्टमर मिलने की संभावना हो। तो चलिए अब अपने विषय को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने सोशल मीडिया के लिए करना यह होगा कि आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जीवन बीमा की जो योजनाएं हैं और उन योजनाओं से जो ग्राहक को फायदा होता है उसको सरल शब्दों में उसका डिस्कशन या उसकी व्याख्या आपको अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर करनी होगी। अब मेरी इस बात को सुनकर बहुत सारे अभिकर्ताओं के मन में यह हो सकता है कि मैं यह कह रहा हूं, अगर आप एलआईसी के एजेंट हैं तो एलआईसी की योजनाएं हैं, इंडोमेंट प्लान, जीवन आनंद पॉलिसी, जीवन लाभ पॉलिसी, जीवन शिरोमणि योजना, यानी इस तरह की तमाम योजनाएं एलआईसी की चल रही हैं। मैं आपको एलआईसी की इन पॉलिसियों का डिस्कशन या इन पॉलिसियों की विशेषताओं के विषय में बताने की बात मैं बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूं, क्योंकि पॉलिसी के इस तरह के लाभों को देखकर लोग नया बीमा कराने लगते तो आज देखिए सोशल मीडिया हो गया, वेबसाइट हो गया, तमाम तरह की जो प्लेटफॉर्म है उस पर इस तरह की जानकारी तो पहले से पड़ी हुई है और लोग अगर इतने ज़्यादा एक्टिव होते तो यकीनन वह एलआईसी ऑफिस जाकर या सामने से एजेंट को बुलाकर वह बीमा पॉलिसी खरीद लेते।
लेकिन ऐसा होता नहीं है। हालाँकि हाँ, पहले की तुलना में दो से तीन परसेंट का इजाफा हुआ है। लोग सामने से एजेंट को बुलाकर और उस पॉलिसी को ऑनलाइन उन्होंने पॉलिसी समझा, एजेंट को बुलाया और उन्होंने पॉलिसी खरीद ली। लेकिन इसकी संख्या एक परसेंट, डेढ़ परसेंट से ज़्यादा या अधिक से अधिक दो परसेंट से ज़्यादा नहीं है। शायद यह संख्या भी जो मैं बोल रहा हूँ यह भी बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ। तो अब इसके लिए हमको करना क्या होगा? देखिए, सबसे पहले तो हमको यह समझना होगा कि आपके कस्टमर को, हमारे कस्टमर को या दुनिया के किसी भी कस्टमर को जीवन बीमा की योजनाओं में कोई इंटरेस्ट नहीं है। आपकी जीवन आनंद पॉलिसी हो गई या जीवन शिरोमणि योजना हो गई, आपका इंडोमेंट प्लान हो गया या जीवन लाभ योजना हो गई, आपके इन योजनाओं में आपके ग्राहक का कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। अगर मैं अपनी बातों को सरल शब्दों में कहूँ तो मैं यह कह सकता हूँ कि एलआईसी की यह जितनी भी योजनाएँ हैं, न्यू इंडोमेंट, जीवन आनंद, जीवन लाभ, Jeevan Shiromani and so and so on, जितनी भी योजनाएँ हैं, यह योजनाएँ एजेंट को आकर्षित करने के लिए यह योजनाएँ होती हैं। आपकी जो योजना होगी या सोशल मीडिया पर जो आप अपनी योजनाओं को प्रेजेंट करेंगे वो आपके ग्राहक को आकर्षित करने के लिए होनी चाहिए। कंफ्यूज ना हो, मैं अपनी बात को एकदम सरल कर देता हूं। देखिए, आपके ग्राहक को मतलब है कि वह बूढ़ा होगा तो उसको पेंशन की आवश्यकता होगी। आपके ग्राहक के घर में अगर किसी नवजात शिशु ने जन्म लिया हुआ है तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उस बच्चे की जो बेसिक शिक्षा हो गई, हायर एजुकेशन हो गई, तो ये एजुकेशन से संबंधित जरूरतों को पूरा करने के लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी की आवश्यकता होगी, पैसों की आवश्यकता होगी। ठीक इसी तरह से किसी परिवार में किसी बिटिया का जन्म हुआ है तो भारतीय समाज में एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी मानी जाती है कि हम अपनी बिटिया की शादी धूमधाम से कर सकें। तो वह जो ग्राहक है जिसके घर में किसी बिटिया का जन्म हुआ है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वह अपनी बच्चे की शादी के लिए प्रबंध करना शुरू करे। देखिए, मुसलमानों में एक बहुत ही बेहतर रिवाज होता है जिसको कि देन मेहर का रिवाज कहा जाता है। यह जो रिवाज होता है इसमें जो पति होता है, जहाँ तक मेरे को जानकारी है, जो पति होता है वह अपने पति पत्नी के लिए एक रकम पहले से निर्धारित कर दी जाती है। इतनी रकम आप जब अदा कर देते हो, जो भी रकम देन मेहर की जो भी रकम होगी, उस रकम की राशि जब आप अपने पत्नी को रिहा दे देते हो, आप उसके बाद ही पति पत्नी के संबंध को आप आगे बढ़ा सकते हो। ऐसा नियम होता है। तो खैर, यह सिर्फ मुस्लिम समाज के लिए ही नहीं, आप हिंदू समाज के लिए भी, जैसे मान लीजिए किसी की नई शादी हुई है तो उसके लिए भी इस तरह की कोई प्लानिंग आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर आप पेश कर सकते हो। ठीक इसी तरह से अगर आप हायर सोसाइटी में चले जाइए तो लोगों के मन में, जो हायर सोसाइटी के लोग होते हैं, उनके मन में इच्छा यह होती है कि कल की डेट में जब मैं इस दुनिया में न रहूं तो लोग मुझे याद करें। तो ऐसे लोगों को आकर्षित करने के लिए क्या आप कोई प्लानिंग प्रेजेंट कर सकते हैं? मैं संक्षेप में बात कर देता हूं। जैसे धर्मशाला प्लानिंग हो गई, मंदिर की योजना हो गई, इसी तरह से मिलती जुलती स्कूल निर्माण की योजना हो गई, इस तरह की प्लानिंग क्या आप सोशल मीडिया पर प्रेजेंट कर सकते हैं?
यानी कि आपको जो आपकी योजनाएँ हैं, आप चाहे जिस भी बीमा कंपनी के लिए काम कर रहे हो, अपनी बीमा योजना को ग्राहक की जरूरत के अनुरूप कन्वर्ट करके आप प्रेजेंट कर दें। यह योजना बिटिया की शादी के लिए है, यानी कि यह कन्यादान योजना हो गई। ग्राहक को क्या मतलब है कि आपकी इस योजना के अंदर जीवन लाभ मिला हुआ है कि जीवन लक्ष्य पॉलिसी आपने ऐड किया हुआ है, ग्राहक को इसे कोई मतलब नहीं है। हाँ, ये अलग विषय है कि जब आप पॉलिसी का प्रेजेंटेशन करते हैं, ग्राहक तैयार हो जाता है, तब आप प्लान को डिस्क्लोज कर दीजिए कि सर यह जो यह जो योजना है, यह योजना कन्यादान योजना तो नाम है ताकि इस योजना के जरिए हम बिटिया की शादी के लिए प्रबंध कर सकते हैं, लेकिन बीमा के व्यवसाय में या एलआईसी की दुनिया में इस योजना को जीवन लक्ष्य के नाम से जाना जाता है। यह डिस्क्लोज कर दें जब आप पॉलिसी सेल करते हैं। तो क्या इसी तरह से जो दूसरी योजनाएं, जितने भी तरीके मैंने आपको बताए हैं, जितनी भी जरूरतें मैंने ग्राहक की आपको बताई है, क्या इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इस तरह का प्रेजेंटेशन, इस तरह की बातें आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर रख सकते हैं? मुझे लगता है कि आपको इस तरह से अपनी जो सोशल मीडिया अकाउंट है, जो आप अपनी पोस्ट करते हैं, इस तरह से अपनी पोस्ट को आपको करना चाहिए। और जब आप इस तरह की पोस्ट करेंगे, ग्राहक को लगेगा उसके घर में छोटी सी बच्ची है, उसको बच्ची की शादी के लिए प्रबंध करना है और आपके पास उसके प्रोडक्ट हैं जो उसकी ज़रूरत को फुलफिल करते हैं। ग्राहक आपकी पोस्ट से आकर्षित होगा और यह संभावना बनेगी कि वह आपसे संपर्क करे। इसके बाद दूसरा चीज़ आपको यह ध्यान देना होगा कि आपको ज्ञान और सलाह साझा करना होगा। देखिए, ज्ञान और सलाह साझा करने के लिए दो चीज़ें हैं। सबसे पहला, मतलब जिस चीज़ के लिए मैं इस टॉपिक को, मैंने इस हेडिंग को बनाया हुआ है, इसके पीछे मेरा दो उद्देश्य है। पहला उद्देश्य है कि जब आप अपनी प्रोफाइल बनाते हैं तो उस प्रोफाइल को बिल्कुल प्रोफेशनल करें। मेरे सोशल मीडिया अकाउंट पर बहुत सारे लोगों का रिक्वेस्ट आता है, खासतौर से फेसबुक पर मैं एक्टिव रहता हूं। मैं जो मेरा खासतौर से एलआईसी एजेंटों के लिए या जीवन बीमा एजेंटों के लिए जो फेसबुक का अकाउंट है, उस पर मैं कोशिश यही करता हूं कि जीवन बीमा से जो लोग जुड़े हुए हैं, यदि वह फ्रेंड रिक्वेस्ट करते हैं, मैं उनकी फ्रेंड रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लूँ। पहली गलती, अगर आप अपना जो फेसबुक अकाउंट है या सोशल मीडिया का जो भी दूसरा प्लेटफॉर्म आप यूज कर रहे हैं, अगर वह आप अपने प्रोफेशन के लिए यूज कर रहे हैं तो आपकी जो प्रोफाइल है वो टोटल पब्लिक होनी चाहिए। जो भी चाहे वो आपकी प्रोफाइल को देख सके, आपने क्या पोस्ट किया हुआ है वह देख सके। और मैं पाता क्या हूँ कि तमाम जो अभिकर्ता हैं उन्होंने हमें डिटेल सेंड किया, मतलब कि उन्होंने फ्रेंड रिक्वेस्ट हमें सेंड किया, और मैं यह जांच करना चाहता हूं कि यार यह जो एजेंट है वास्तव में जीवन बीमा के एजेंट है या नहीं है, तो पता चला है कि उनकी प्रोफाइल ही लाख है। अच्छा, इंट्रो में भी उनकी डिटेल नहीं दिखाई दे रही है। तो क्या आप अपने जो सोशल मीडिया अकाउंट है उस सोशल मीडिया अकाउंट से आप चाहते तो हैं कि नया ग्राहक हमको मिल जाए, लेकिन आप अपने आप को नहीं बता रहे हैं कि भैया मेरे मैं जीवन बीमा की पॉलिसी सेल करता हूं, मैं आपकी ज़रूरतों को पूरा कर सकता हूं। यह आपका जो सोशल मीडिया अकाउंट है यह बता ही नहीं रहा है और आप उम्मीद कर रहे हैं कि हमको सोशल मीडिया अकाउंट के थ्रू नए ग्राहक नहीं मिल रहे हैं। भाई मिलेंगे कैसे?
आपकी सोशल मीडिया अकाउंट की कोई पोस्ट को पढ़े न पढ़े, लेकिन एक बार देखने के बाद आपकी प्रोफाइल को अगर कोई कस्टमर एक बार देख ले तो उसके दिमाग में यह हो जाए कि यह तो जीवन बीमा का एजेंट है। यानी कहने का मतलब यह है कि आप जब अपनी प्रोफाइल बनाते हैं तो उसमें आपको अपना जो प्रेजेंटेशन है जीवन बीमा एजेंट के रूप में, जीवन बीमा अभिकर्ता के रूप में अपना प्रेजेंटेशन देना चाहिए। लेकिन अपनी प्रोफाइल को और ज़्यादा आपको अट्रैक्टिव बनाना है। जैसे में ऐसा नहीं है कि आप यह लिखें कि मैं जीवन बीमा एडवाइजर हूँ, आपको यह लिखना होगा कि मैं जीवन बीमा के क्षेत्र में मैं एक्सपर्ट अभिकर्ता हूँ, मैं रिटायरमेंट प्लानिंग करने के लिए एक्सपर्ट हूँ, फैमिली सिक्योरिटी प्लानिंग करने के लिए मैं एक्सपर्ट हूँ। ऐसा तो लिखा जा सकता है ना। भाई आप बच्चों की योजनाएं सेल करते हैं, आप रिटायरमेंट प्लानिंग सेल करते हैं, आप बच्चों की एजुकेशन की प्लानिंग सेल करते हैं, तो आपकी जो प्रोफाइल है, सबसे पहले आपकी प्रोफाइल लोगों के सामने जाती है। अगर कोई आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट करना चाहता है या आपकी, आपके विषय में जानना चाहता है तो वह आपकी प्रोफाइल को देखेगा। तो आपकी प्रोफाइल में आप किस किस चीज़ के विषय में एक्सपर्ट हैं या आपकी प्रोफाइल उसको बतानी चाहिए। आपसे मुलाकात तो बाद में होगी, सबसे पहले वह यह निर्णय लेगा कि मैं आपसे दोस्ती करूं कि न करूं। उम्मीद करता हूं कि जो मैं कहना चाहता हूं वह आप तक पहुंचा पाया होऊंगा, और यदि पहुंचा पाया होऊंगा तो मैं चाहूंगा कि वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप अपना जो उत्तर है वो जरूर बताएं। चलिए अब मैं दूसरी बात पर आता हूं। दूसरी बात यह है, जैसे मान लीजिए कि आप फील्ड में काम करते हैं, आपने किसी व्यक्ति को कन्यादान योजना सेल कर दी है या फिर आप किसी भी दूसरी योजना को आप सेल कर चुके हैं, तो जब आपने ग्राहक को पॉलिसी सेल की तो निश्चित रूप से वह जो ग्राहक था जब आपसे संतुष्ट रहा होगा, उसको अपनी जरूरतें पूरी होती हुई दिखाई दी होंगी, तभी उसने आपसे पॉलिसी ली होगी। तो क्या उसके साथ एक डिस्कशन की वीडियो बनाई जा सकती है, एक ऐसी अट्रैक्टिव वीडियो जिसमें कि आपका वह जो नया ग्राहक है आपके विषय में अच्छी बातें वह उस वीडियो के अंदर बताए। ठीक इसी तरह से आप फील्ड में जब काम करते हैं तो हमारे बहुत सारे अभिकर्ता मित्र ऐसे होंगे जिन्होंने डेथ क्लेम का भुगतान कराया होगा, तो आपके वो ग्राहक, चाहे वो आपके ग्राहक हों या दूसरे के ग्राहक हों, मतलब दूसरे एजेंट ने बीमा किया था, आपने सपोर्ट किया और आपने डेथ क्लेम का भुगतान दिला दिया है, तो आपका जो वह ग्राहक है, क्या उसका अपने बीमा कंपनी के प्रति, अपने सर्विस के प्रति आप कोई पॉजिटिव वीडियो ले सकते हैं? निश्चित रूप से ले सकते हैं और आपको लेना चाहिए। आप उनसे बैठिए, डिस्कस कीजिए, पहले के माहौल क्या थे, आज के माहौल क्या हैं, क्या-क्या परिस्थितियां बदली हैं, वह दूसरों के लिए क्या राय देना चाहेगा। जैसे मान लीजिए जब आप फील्ड में काम करने के लिए जाते हैं तो आप लोगों से बोलते हैं कि भैया आप 15 लाख की पॉलिसी ले लो, 15 लाख की पॉलिसी आपके लिए सुटेबल होगी, या आप 25 लाख की पॉलिसी ले लीजिए, 25 लाख की पॉलिसी आपके लिए सुटेबल होगी।
जब बच्चा आपका बड़ा होगा, इंजीनियरिंग करना चाहेगा, तो इस समय इस पॉलिसी से जो पेमेंट मिलेगा यह आपके बच्चे की एजुकेशन को फुलफिल करेगा। लेकिन कस्टमर बोलता है कि नहीं भाई, 25 लाख की पॉलिसी क्या करना है, आप हमको 2 लाख का बीमा दे दो। तो क्या ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है जिस घर में आपने डेथ क्लेम का भुगतान दिलाया है कि सर क्या यह पॉलिसी जितने की की गई थी उतनी पॉलिसी अच्छी थी या उसको और ज़्यादा बढ़ा के करना चाहिए? मैंने आपको एक रास्ता बताया है, आप इस रास्ते पर आगे चल के, मतलब जब आप लोगों से क्वेश्चन करेंगे, वीडियो रिकॉर्ड करेंगे, तो इसमें और भी ज़्यादा मॉडिफिकेशन करके अपने लिए अच्छे अच्छे जो रिव्यू हैं आप उसको कलेक्ट करें और इस रिव्यू को आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पब्लिश कीजिए, अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जगह दीजिए। जो नए लोग आपके सोशल मीडिया अकाउंट पर जो जुड़ेंगे, आप न जाने कब उस व्यक्ति से जाकर मुलाकात करेंगे, यह तो अलग विषय है, लेकिन आपके पहुंचने से पहले आपकी जो सोशल मीडिया अकाउंट है एक आपकी पॉजिटिव छवि उस क्लाइंट के दिमाग में पहले से बना देगी। बीमा तो पहले सेल हो जाएगा, ये अलग बात है कि आपको प्रीमियम और जो प्रपोजल पर साइन है वो थोड़े दिन बाद मिलेगा। आप इस चीज़ को करके देखिए, मैं दावे के साथ कहता हूं कि आपको आपका जो बीमा व्यवसाय है, सोशल मीडिया आपके बीमा व्यवसाय में चार चांद लगा देगा। आइए अब अगली बात करता हूं। अगली बात का अभी डिस्कशन तो मैंने अभी ही कर दिया। अगली बात है कि आपको अपनी विशेषज्ञता का प्रदर्शन करना होगा। देखिए, यह बात तो सत्य है, आपको लोग बाद में जानेंगे। वह लोग जो सोशल मीडिया के थ्रू आप तक पहुंच रहे हैं, वह आपको फिजिकली रूप में आप कैसे दिखते हैं, आप गोरे हैं कि काले हैं, आप बात करते हैं तो कैसे करते हैं, यह सारी चीज़ें जब आप उनसे मिलेंगे तब आपकी जो बातें हैं वह उन तक पहुंचेगी। सबसे पहला जो आपका आपकी जो मुलाकात होगी आपके उस नए ग्राहक से, वह आपके सोशल मीडिया अकाउंट के थ्रू होगी। तो आपका जो सोशल मीडिया अकाउंट है, आपकी जो पोस्ट है, आपकी जो प्रोफाइल है, आपके ग्राहक को या वह जो आपका नया जो सोशल मीडिया फ्रेंड है उसको आपकी प्रोफेशनल छवि उस आपकी प्रोफाइल को देखने के बाद, आपकी पोस्ट को देखने के बाद आपकी प्रोफेशनल छवि उसके दिमाग में जानी चाहिए। तो इसके लिए तो एक चीज़ मैंने आपको बता दी कि आप एक रिव्यू लीजिए लोगों से और उस रिव्यू को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जगह दीजिए। देखिए, एक चीज़ मैं आपको करता हूँ, एक जगह मैं आपको सपोर्ट कर सकता हूँ। मेरी देखिए मेल आईडी मैं यहाँ पर आपको डिस्प्ले कर देता हूँ, Ritesh Lic advisor zero one at the rate of Gmail dot com. यदि आपको वीडियो एडिटिंग में, देखिए वीडियो एडिटिंग के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वॉइस की जो नॉइज़ होती है उसको रिडक्ट किया जाता है और भी बहुत सारे करेक्शन होते हैं। तो यदि आप उसको खुद कर सकते हैं तो ठीक है, आप कर दें। और अगर आप नहीं कर सकते हैं और ऐसी कोई वीडियो बनाते हैं और आप चाहते हैं कि उस वीडियो को आपके लिए तैयार कर दिया जाए, तो इसको मैं आपके लिए तैयार करा सकता हूं। तो आप हमसे संपर्क कर लीजिएगा। हाँ, इतना ध्यान दें कि आपकी जो वीडियो हो वो बहुत ज़्यादा लेंदी, बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो अगर आप बनाते हैं तो जो लोग हैं वह उस वीडियो को उतना लंबा वीडियो देखना पसंद नहीं करेंगे। अधिक से अधिक दो मिनट तीन मिनट से ज़्यादा की वीडियो नहीं होनी चाहिए।
और उतने के अंदर ही आपको जो भी क्लाइंट से कहलाना है वह कहलाकर आप रिकॉर्ड कर लें। हालांकि वीडियो बन जाने के बाद उसमें से कटिंग करके अनवांटेड जो चीज़ें होती हैं उसको निकाला जा सकता है। तो यदि आप चाहते हैं कि ऐसी वीडियो बने और वो एडिटिंग कर दी जाए तो आप हमें संपर्क कर लीजिएगा हमारी मेल आईडी पर, या अगर आप मेरे टेलीग्राम अगर एप्लीकेशन में जो टेलीग्राम ग्रुप है अगर आप उससे जुड़े हुए हैं तो मेरी जो पर्सनल आईडी है, देखिए टेलीग्राम ग्रुप पर तो आप हमको मैसेज नहीं भेज सकते हैं, लेकिन मेरी पर्सनल जो आईडी है आप उस पर आप हमें संपर्क कर सकते हैं। तो आप संपर्क कीजिएगा, आपकी जो यह एडिटिंग का काम है यह हो जाएगा। इसके लिए जो फीस है वह फीस अब वहाँ पर तय कर दी जाएगी। फिलहाल चूँकि YouTube के ऊपर हम इन बातों को नहीं रख सकते हैं, इन चार्जों को हम नहीं डिस्कस कर सकते हैं, तो आप जो है वहाँ से संपर्क करके आप हमसे बात कर लीजिएगा, हम इसकी डिटेल आपको दे देंगे। दूसरी चीज़ आपको क्या ध्यान देनी है, दूसरी चीज़ यह ध्यान देनी है कि आपको जो आपकी बीमा कंपनी हो गई या जो एलआईसी की योजनाएं हैं उनके लिए अगर किसी भी तरह की मार्केटिंग एडवाइजरी जारी होती है, इसके लिए आप अपने जो कंपनी है, जिस भी कंपनी की आप अभिकर्ता हैं, अपनी कंपनी की वेबसाइट को आप सर्च कर सकते हैं, वहाँ से जानकारी मिल जाएगी। लगभग मुझे लगता है कि हर कंपनी महीने में कोई न कोई एक मैगजीन जो है जारी करती है जिसमें उस कंपनी की सारी जानकारी अवेलेबल रहती है। तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि वह जो मैगजीन आपकी कंपनी के मतलब कंपनी द्वारा जारी की जाती है उसको, उस मैगजीन को आप मंगाइए, उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं और इस तरह के सोशल मीडिया के लिए आपको सामग्री वहाँ से मिल जाएगी। ठीक इसी तरह से जो आईआरडीए की वेबसाइट होती है, उस आईआरडीए की वेबसाइट पर भी बहुत सारे अपडेट किए जाते हैं। यह अपडेट बहुत सारी चीज़ें तो ऐसी होती हैं जो एजेंटों के लिए होती हैं, आपकी बीमा कंपनी के लिए होती हैं, दूसरी बीमा कंपनियों के लिए होती हैं। तो आपको ये जो अपडेट हैं, इन अपडेट को भी अपनी जो सोशल मीडिया अकाउंट है इस पर शामिल करना चाहिए और इस तरह की चीज़ों को अगर आप शामिल करते हैं तो यह आपकी प्रोफेशनल छवि का निर्माण करती हैं। इसके बाद आपको अपने सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर उपयोगी सामग्री देने की ज़रूरत है। अब यह उपयोगी सामग्री क्या हो सकती है, तो इसके लिए तो आपको अपने जो क्षेत्र है, अपने क्षेत्र को थोड़ा सा बारीकी से सर्च करना पड़ेगा। आपके क्षेत्र में देखिए बहुत सारी ऐसी घटनाएं, छोटी बड़ी घटनाएं होती रहती हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी परिवार में कोई घटना हो गई, घटना होने के कुछ दिन के बाद उस परिवार की क्या सिचुएशन है, क्या इसके ऊपर आप कोई डिटेल आप बना सकते हैं। आप अपने क्षेत्र के जो समाचार पत्र हैं, आप उन समाचार समाचार पत्रों को आप ध्यान से पढ़ें, उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसे मिल जाएंगी, जैसे किसी के साथ कोई फ्रॉड हो गया, तो यदि किसी के साथ कोई फ्रॉड हुआ है तो उसको उस तरह की घटनाएं दूसरे लोगों के साथ न हो, उसके लिए जागरूक करने के लिए क्या कुछ आर्टिकल्स हो गई, कुछ वीडियोस हो गई, कुछ सुझाव हो गए, क्या आप इन चीज़ों को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर जगह दे सकते हैं? क्या अपने लिए कोई आप ब्लॉग पोस्ट लिख सकते हैं? आप ब्लॉग पोस्ट लिखें, उसमें आप अपने अनुभव साझा करें। आप किसी कस्टमर के साथ मिलने के लिए गए, उनसे आपकी जो बातचीत हुई हो, तो ये सारी चीज़ों को अगर आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शामिल करते हैं तो जो लोग आपकी इन चीज़ों को पढ़ेंगे उनके मन में आपके लिए एक अलग छवि बनेगी। उनको देखिए, आपको यह सिर्फ एक चीज़ तय करना है कि आपकी जो पोस्ट आप कर रहे हैं, जो लेख आप लिख रहे हैं, या या जो इमेज आप पोस्ट कर रहे हैं, या जो वीडियो बना के आप अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर रख रहे हैं, उसको देखने के बाद आपके जो भी सोशल मीडिया फ्रेंड है, अगर उसको जीवन बीमा, मतलब अगर आप एलआईसी के एजेंट हैं और, और उसको लगता है कि नहीं यार एलआईसी में मुझे कहीं कोई दिक्कत आ रही है, तो उसके दिमाग में यह जाना चाहिए कि यार एक बार मैं इनसे बात करूं तो यार इनको जानकारी बहुत अच्छी है, इनके जरिए हमारा काम हो जाएगा। और अगर आप यह एहसास दिलाने में अगर सफल हो जाते हैं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि सोशल मीडिया के थ्रू आपको जो नए ग्राहक हैं इनके मिलने की संख्या धीरे-धीरे बढ़ती चली जाएगी। इसके बाद एक और बहुत महत्वपूर्ण बात है, आपको सोशल मीडिया पर प्रतियोगिताओं का और उपहारों का घोषणा करना चाहिए। यानी कुछ ऐसी प्रतियोगिता करें और जो प्रतियोगिता जीते उसको कुछ ऐसे उपहार दें, यह आपके व्यवसाय को बहुत जल्दी और बहुत तेजी से बढ़ाएगा। अब सबसे बड़ी बात होती है कि प्रतियोगिता क्या होगी और उसका उपहार क्या होगा। प्रतियोगिता तो देखिए कुछ भी आप करा सकते हैं। इस प्रतियोगिता या उपहार का उद्देश्य बीमा व्यवसाय की सफलता बिल्कुल नहीं है। इसका उद्देश्य सिर्फ एक है कि आपका नाम सोशल मीडिया के थ्रू लोगों के दिमाग में चला जाए। आप कोई इवेंट ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। अब उसमें किसी विषय के ऊपर अगर आप मान लीजिए जीवन बीमा के ऊपर अगर कोई प्रतियोगिता अगर आप लॉन्च करना चाहते हैं तो आपको यह ध्यान देना होगा कि उसके जो उत्तर मिले वह उत्तर पॉजिटिव उत्तर हों। कम से कम आपको कोशिश अपनी ओर से यह करनी होगी। आप लोगों से मांगे, जैसे मान लीजिए कि आप सोशल मीडिया के ऊपर आप कोई एक ऐसी वीडियो बनाइए जिसमें जीवन बीमा के लिए आप लोगों की राय मांगिए, लेकिन वह राय उनका जो उत्तर हो ऐसा हो कि वो चाहें न चाहें उनका उत्तर पॉजिटिव रूप में ही आना चाहिए। ऐसी क्वेश्चन, ऐसा कुछ क्वेश्चन बनाकर आप डालिए और आप यह घोषणा कर सकते हैं कि इसमें से जिसकी भी वीडियो सबसे ज़्यादा अच्छी लगेगी या जिसकी उत्तर सबसे ज़्यादा अच्छे लगेंगे मैं उनको एक गिफ्ट करूंगा। और वो जो गिफ्ट करेंगे वो गिफ्ट आप कुछ भी रख सकते हैं। उसके लिए बाकायदा आप प्रोग्रामिंग कीजिए, जो भी विजयी होता है आप उसको बुलाइए और ऑनलाइन हो गया, वेबिनार हो गया या लाइव स्ट्रीमिंग हो गया, इसके थ्रू आप उनको गिफ्ट कीजिए। अगर आप ऐसा करेंगे ना, आप, मैं ये नहीं कहता हूँ कि रोज़ कीजिए, मैं ये कहता हूँ ना कि महीने, दो महीने या तीन महीने में एक ऐसा इवेंट करके आप देखिए। तो जब आप चार से पाँच बार ऐसा करेंगे तो जो आपके सोशल मीडिया फ्रेंड होंगे ना, वो आपस में डिस्कशन करना शुरू कर देंगे। तो यह आपका नाम बहुत तेज़ी से बढ़ा सकता है। ठीक इसी तरह से आप किसी दूसरे विषय के ऊपर भी प्रतियोगिता कर सकते हैं और उपहारों का आयोजन कर सकते हैं। हाँ, प्रतियोगिता और उपहार का उद्देश्य सिर्फ एक है और वह यह है कि आपका नाम लोगों को याद हो जाना चाहिए। और देखिए, एक चीज़ और किया जा सकता है सोशल मीडिया के ऊपर, और वह हो सकता है कि आप सोशल मीडिया पर ग्राहकों का एक सम्मेलन करें सोशल मीडिया के ऊपर। यह कैसे हो सकता है? आप ऐसा कुछ कर सकते हैं कि आप लोगों से प्रश्न पूछें या लोगों को आप ऐसा चीज़ कुछ बोलें कि अगर उनको जीवन बीमा में किसी भी तरह की कोई समस्या है तो वह कमेंट करें या आपको व्हाट्सअप मैसेज करें या फिर अगर जैसे मान लीजिए आप फेसबुक के ऊपर हैं तो मैसेंजर के ज़रिए आपको मैसेज करें और आप महीने का कोई एक दिन या अधिक से अधिक दो दिन आप तय कर लीजिए। देखिए इसमें लगभग एक से डेढ़ घंटे आपके जाएंगे, लेकिन नो डाउट शुरुआती दौर में अगर ये जाते हैं तो जाने दीजिए। ये आपको इतना ज़्यादा सेल्फ कॉन्फिडेंस आपके अंदर पैदा हो जाएगा ना कि आप फील्ड में भी काम करेंगे तो आप बहुत तेज़ी के साथ और बहुत ही मजबूती के साथ काम करेंगे। और सोशल मीडिया तो खैर आप वर्क कर ही रहे हैं, तो आप ये तय कर लीजिए कि हमको महीना में एक दिन या दो दिन हमको इस तरह का एक ऑनलाइन एक्टिविटी हमको करनी है। तो जब लोग आपको क्वेश्चन भेज देते हैं तो उनके लिए जो सटीक उत्तर हो सकता है, देखिए हो सकता है कि आपको उस उत्तर की जानकारी हो या भी हो सकता है कि उस उत्तर की जानकारी न हो, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। जो भी इस धरती पर आया है, इस धरती पर आने के बाद ही सब कुछ सीखा है। तो आप इससे बिल्कुल मत हटिएगा। जैसे हो सकता है हमारी इस वीडियो को कुछ नए अभिकर्ता मित्र देख रहे हों तो उनको ये लग रहा हो कि भाई मेरे को तो इतनी जानकारी नहीं है, मैं इस तरह का काम कैसे कर सकता हूँ। तो मैं आपसे भी यह कहूँगा कि आप बिल्कुल भी इस चीज़ को देखकर इस तरह की जो एक्टिविटी है ना, इससे पीछे मत हटिए, आप इस एक्टिविटी के लिए आगे बढ़ जाइए। तो लोगों से आप क्वेश्चन लीजिए, आप उनके उत्तर ढूंढिए, उत्तर ढूंढने के बाद आप लाइव सेमिनार कीजिए, लाइव स्ट्रीमिंग कीजिए, वेबिनार कीजिए, इस तरह का कोई भी आयोजन आप कर लीजिए। आप लोगों को पहले से बता दीजिए कि अगले महीने की पंद्रह तारीख को शाम को नौ बजे से लेकर दस बजे तक या आठ बजे से लेकर दस बजे तक मैं आपके लिए उपस्थित रहूंगा। अच्छा देखिए, जब आप ये लाइव स्ट्रीमिंग या इस तरह का जब कोई सेमिनार अगर आप आयोजित करना चाहते हैं तो आपको यह ध्यान देना होगा कि मैक्सिमम जो पब्लिक है वो खाली होनी चाहिए। तो शाम का आठ बजे से लेकर दस बजे तक या नौ बजे से साढ़े दस बजे तक का जो टाइम होता है, पब्लिक इस बीच में जो भी लोग जॉब करने वाले होंगे, जॉब करके लौट आए होंगे, और भी जो दूसरी जैसे होता क्या है कि लोग जॉब किए, लौटे, फिर शाम को गए मार्केटिंग किए, तो लोग खाली होंगे, पब्लिक खाली होगी और आप उस समय सेमिनार कर रहे हैं तो लोगों की सुनने की संख्या बढ़ जाएगी। एक कमाल की बात मैं आपको और बताता हूँ। शुरुआती दौर में देखिए ऐसा हो सकता है, मेरे साथ कई बार हुआ है, एक बार नहीं। मैं 2015 से मैं ऑनलाइन माध्यमों का उपयोग कर रहा हूँ। शुरुआती दौर में मैं जब इस तरह की चीज़ें ऑर्गेनाइज करता था तो कमाल की बात मैं आपको बताऊं, हो सकता है आपको हंसी भी आए और आज मैं सोचता हूं तो मुझे अपने खुद की एक्टिविटी पर हंसी आती है। मैं गया हुआ था, मुझे सुनने वाला भी मैं ही था और मुझे बोलने वाला भी मैं ही था। लेकिन आज की डेट में मैं यह कहता हूं कि अगर मैं सोशल मीडिया के थ्रू भी अगर कोई एक्टिविटी करूं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आज की डेट में कम से कम भी ढाई सौ लोग और अधिक से अधिक, वो संख्या मैं नहीं बता सकता क्योंकि उसका अनुमान नहीं है, आज की डेट में लोग इकट्ठा हो जाएंगे। तो यह मत सोचिएगा कि अगर आप पहला एक्टिविटी करते हैं और लोग नहीं जुड़ते हैं, आप बिल्कुल मत घबराइए। आप सटीक और आप पूरी शिद्दत के साथ अपनी कोशिश को जारी करते रहिए, आप अपनी कोशिशों को करते रहिए, धीरे धीरे लोग जुड़ते चले जाएंगे। दो तरह का बदलाव आपको देखने को मिलेगा। पहला बदलाव आप अपने अंदर यह देखेंगे कि आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप होता जाएगा और दूसरा बदलाव आपको यह देखने को मिलेगा कि आप जो आपकी फील्ड में परफॉर्मेंस थी, जो नॉर्मल वे से आप काम करते थे और आपकी जो परफॉर्मेंस होती थी, इस कार्य को करने के बाद इसमें भी बहुत बड़ा बदलाव आप महसूस करेंगे। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में जो भी जानकारी मैंने दी है, यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। अब आपके क्या अनुभव हैं, मैं चाहूँगा कि वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताएं, क्योंकि क्वेश्चन तो मैंने शुरुआत में रखा था आपके क्वेश्चन को उत्तर देने के लिए। क्या आपका जो क्वेश्चन है, अभी तक जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई, इसके जरिए आपको लगता है कि इस तरह से काम किया जाएगा तो निश्चित रूप से लाभ होगा? मैं चाहूँगा कमेंट करके बताएं। और यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो के नीचे जो लाइक की बटन बनी हुई है उस पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा और इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि यह जो वीडियो है यह दूसरे लोगों तक भी मिले, उन्हें भी इसका लाभ हो। तो दोस्तों, यदि आप जीवन बीमा अभिकर्ता हैं और भविष्य में भी इसी तरह की जानकारी से अपडेट रहना चाहते हैं तो मैं आपसे यही कहूंगा कि आप हमारे YouTube channel Ritesh Lic Advisor को सब्सक्राइब कर लें। और यदि आपने पहले ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अब इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय हमें दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूं। धन्यवाद। Thank you very much.